कुछ आंकड़े जो आपको दिखाते रहेंगे, क्योंकि महिला आरक्षण बिल ला सकती है सरकार। ये जो विशेष सत्र की बात हो रही है उसमें तीन मुद्दों पर चर्चा है कि एक देश एक चुनाव, महिला आरक्षण बिल और साथ ही यूसीसी का बिल आ सकता है। लाएगी सरकार, नहीं लाएगी, ये तो उनकी मंशा है, इंतजार करना होगा। लेकिन इसी के साथ हम एक एक करके तमाम स्कीम्स भी चर्चा के दौरान आपको दिखाते रहेंगे जो राज्य सरकारें ला रही हैं। हर कोई किसी ना किसी तरीके से, आप सोचिए एक हजार रुपए महिलाओं को दे रहे हैं शिवराज सिंह चौहान, कहते हैं 1250 कर दूंगा, फिर 2000 भी कर दूंगा। महिलाओं के लिए स्पेसिफिक अलग अलग अभी ऐलान किया है योगी आदित्यनाथ ने कि वो पच्चीस हजार महिलाओं को देंगे। ऐसा ही आपने देखा सिलेंडर के भाव को लेकर, सिलेंडर की गारंटी 500 में सिलेंडर देंगे, ये कांग्रेस पार्टी कह रही है मध्य प्रदेश में। तो महिलाओं को लेकर जो पार्टीज का फोकस है उस पर हम चर्चा की शुरुआत करें। सुधांशु त्रिवेदी जी आपके साथ। महिलाओं ने हिमाचल में बता दिया कि वो जिधर है उधर ही जीत है। क्या उसको, उस वोट बैंक को आप साथ पाएंगे? क्या ये आपके लिए खतरे की घंटी नहीं है कि कई राज्यों में हमने दिखाया डेटा के साथ, कर्नाटक में आप देखिए, हिमाचल में देखिए, महिलाएं आपसे छिटकी हैं। क्या, क्या है आपकी स्ट्रैटेजी उनको साथ लाने?
देखिए, जो आपने कहा कि कर्नाटक में या हिमाचल में दो प्रतिशत का अंतर है, मगर मैं ज्यादा महत्वपूर्ण आपके डाटा में कहना चाहूंगा, उत्तर प्रदेश में तेरह प्रतिशत का अंतर और त्रिपुरा में पंद्रह प्रतिशत का अंतर, ये चौदह प्रतिशत का अंतर, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। तेरह और चौदह परसेंट का मतलब जानते क्या है? जहां पर कानून व्यवस्था की चुनौती ज्यादा बड़ी थी, कानून व्यवस्था का सबसे बड़ा खामियाजा महिला को भुगतना पड़ता, वो भी गरीब वर्ग की महिलाओं जो अकेले जाती हैं, अन्य प्रकार की समस्याएं होती हैं। और यह तो एस्टैब्लिश फैक्ट है कि जब हम जीते थे उत्तर प्रदेश में तो कहा गया था कि कानून व्यवस्था और महिलाओं का समर्थन, उसकी वजह से हम जीते, और आपका आंकड़ा वही दिखा रहा है। परंतु देखिए, राजनीतिक दृष्टि से महिलाओं को देखना और यथार्थ की दृष्टि से देखने में अंतर है। याद करिए, प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी जी ने जब पहला भाषण दिया था लाल किले से पंद्रह अगस्त 2014, क्या बोला था? स्वच्छ भारत अभियान और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। लोगों ने कहा था ये दोनों रा-, गैर राजनीतिक मुद्दे हैं, राजनीतिक पंडितों ने कहा, परंतु ये हमारी सरकार सिर्फ सरकार बदलने के लिए नहीं आई थी, सोच बदलने के लिए आई थी। क्योंकि महिलाओं के मर्म को अगर आप समझिए, यार ग्यारह करोड़ शौचालय मिले तो इसका सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है तो महिला के ऊपर। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की हमने बात कही, अब आप देखिए भारत में नवजात शिशुओं में लिंग अनुपात में भारी बढ़ोतरी हुई है और पिछले साल पहली बार ऐसा हुआ है कि लड़कियों की संख्या ज्यादा है नए पैदा हुए बच्चों में। फिर उज्ज्वला योजना हो या अन्य चीज, वो तो एक चीज हुई। और फिर
ये दो सौ रुपया तो इन्हीं को टारगेट करके घ-, घटाया आपने सिलेंडर का भाव।
नहीं, मैं
चुनाव के पहले साढ़े नौ साल तक ईंधन टैक्स आप वसूलते रहे, दबा के जब कमाई हो गई तीस लाख करोड़ की बताई जाती है ईंधन टैक्स से कमाई, उसके बाद आपने दो सौ रुपए लास्ट में चुनाव के एंड पहले घटा दिया है। और उज्ज्वला योजना वाली जो औरतें हैं उनके लिए चार सौ हो जाएगा। जो तमाम स्कीम्स का हमने ग्राफ बनाया है वो भी जरा दिखा दीजिए।
आ, आ, जो अंजना जी लोग कह रहे हैं, बताएं उन्होंने दो रुपए भी घटाए हैं क्या अपनी, अपने अपने राज्य में?
क्या पेट्रोल और डीजल का दाम क्यों गुजरात में 96 है और राजस्थान में 108 है?
हाँ।
क्यों 106 के आसपास है बंगाल में और उत्तर प्रदेश में 96 97 है? जो दो रुपए नहीं घटाए वो दो सौ रुपए के लिए बात करते हैं, तो मुझे लगता और वो भी कहते हैं मतलब हमने नहीं किया मगर हमारे डर से उन्होंने कर दिया। ये बिल्कुल हास्यास्पद और मजाक की बात लगती है। पर मैं एक बात और कहना चाहता हूं, हमने ईमानदारी से जो महिलाओं के लिए किया है वो मैं बताना चाहता हूं।
हाँ।
जो मुद्रा योजनाएं मिली हैं जिसमें चौंतीस करोड़ लाभार्थी, उसमें पचपन प्रतिशत महिलाएं हैं। चार करोड़ जो प्रधानमंत्री के आवास मिले उसमें तीन करोड़ में रजिस्ट्री में मालिकाना हक बराबर से महिलाओं को लिखा है। मैं चुनौती से कहता हूं 2014 से पहले गरीब वर्ग की तीन करोड़ महिलाएं ऐसी नहीं थी जिनका रजिस्ट्री में नाम लिखा हो। और अगर टॉप लेवल पे देखें तो सबसे ज्यादा महिला मंत्री इस समय है। और पहली बार कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटीज में 2019 के अंत के समय तो जब सुषमा स्वराज जी और निर्मला सीतारमन दो थी, चार में से दो महिलाएं भारत के इतिहास में नहीं हुई। तो जमीन से शुरू करके सत्ता के सर्वोच्च शिखर पर, और फिर चाहे द्रौपदी मुर्मू जी को राष्ट्रपति बनाना हो, मोदी जी ने जिस ईमानदारी और समभाव से काम किया है वो मेरे विचार से अतुलनीय है भारत के इतिहास।
ठीक ठीक है। ठीक है, सो साहब से एक सवाल मैं पूछूँगी, लेकिन उससे पहले एक सवाल है बस, क्योंकि कुलदीप जी यहाँ पर आप लोग बार बार कहते हैं ये रेवड़ी वाली पार्टी है, रेवड़ी वाली पार्टी है। ये जो हजार रुपए मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना में दे रहे हैं शिवराज सिंह चौहान साहब, ये रेवड़ी है या कल्याण है? आप करें तो कल्याण, ये करें तो रेवड़ी। मुख्यमंत्री कन्या विवाह, लाडली लक्ष्मी योजना, लड़की के जन्म पर तीस हजार रुपए, महिला निधि दो दिन में चालीस हजार का लोन जो राजस्थान में चल रहा है उस पर सोच राज्यों में ये जो स्कीम्स चलाई जा रही है कि महिला वोटर को अपनी तरफ किया जाए, ये सब सही लग रहा है ना इसमें?
देखिए, हम जो करते हैं वो पूरा होमवर्क, जैसे 80 करोड़ लोगों को हमने अनाज की बात कही ना, 140 करोड़ को तो नहीं कहा। हमने 50 करोड़ को कहा ना कि हम आयुष्मान भारत देंगे, 140 करोड़ को तो नहीं कहा। ये आके कहते हैं सबको देंगे, और आम आदमी पार्टी के लिए हम इसलिए कहते हैं ये दो राज्यों में है, पंजाब और दिल्ली। उत्तर भारत में सबसे समृद्ध राज्य जो माने जाते हैं वो पंजाब और दिल्ली है। सबसे समृद्ध राज्यों में जहां पर कैपिटा इनकम सबसे ज्यादा है, आज आपके कहें मैंने कोई एक्सरसाइज नहीं करनी, मुझे देखना नहीं है किसको जरूरत है किसको नहीं, ऐसे जाके कह देंगे तो वो अंतर होता है, वो होता है रेवड़ी।
ठीक है, ठीक है। एक बार मैं सोज साहब से इस पर कमेंट ले लूं, उसके बाद कुलदीप जी तुरंत आ रही हूं, आपका इस पर तो बहुत सवाल है आपसे। सोज साहब, अब आपको क्या परहेज है? अब आप लोग भी रेवड़ी आपके राज में बनी, गारंटी, आप गारंटी नाम से वही काम कर रहे हैं, लेकिन ये एक सच्चाई दिख रही है, यथार्थ है अब कि अब महिला निधि दो दिन में चालीस हजार का लोन, राजश्री योजना गहलोत साहब की बारहवीं तक पचास हजार की मदद, महिलाओं को अपनी तरफ करने के लिए तमाम पार्टियां पूरी ताकत झोंक रही है। फ्री मोबाइल योजना एक दशमलव तीन करोड़ महिलाओं को स्मार्टफोन, अब कितने दिए कितने नहीं दिए सब तो बात की बात है।
गारंटी नाम दे दिया, रेवड़ी वही पुरानी।
देखिए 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 अंजना जी, पहले मैं ये कहूँ कि सुधांशु जी ने बिल्कुल सही कहा, बीजेपी बहुत सोच समझ के काम करती है और औरतों के लिए काम करती है। उन्होंने बहुत सोच समझ के बिल्किस बानो के रेपिस्ट को छोड़ा। उन्होंने बहुत समझ, सोच समझ के जो हमारी इंटरनेशनल चैंपियन रेसलर्स हैं, जिन्होंने इतना इतनी कोशिश की कि उनको जस्टिस मिले, बीजेपी ने बहुत सोच समझ के उनकी मदद की। आपको तो खुद पता है। बीजेपी ने बहुत सोच समझ के मणिपुर में ऐसा माहौल बनाया जिससे आपने देखा कि दो बेटियाँ उनके साथ क्या हुआ, आपने देखा, पूरी दुनिया ने देखा। बीजेपी बहुत सोच समझ के काम करती है और खासतौर से महिलाओं के लिए काम करती है। तो सुधांशु जी सुधांशु जी को सुधांशु जी को तो मैं मुबारकबाद देता हूँ, मोदी जी को भी मैं मुबारकबाद देता हूँ जो उन्होंने कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो उसका तो नतीजा पूरे हिंदुस्तान के सामने है। देखिए, आप सुधांशु जी सुधांशु जी को ये पता है कि मैं इकोनॉमिस्ट हूँ, तो मैं आपको थोड़ा सा इकोनॉमी का बताता हूँ जो महिलाओं के साथ हो रहा है। एक चीज होती है जिसको कहते हैं फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, यानी कि आप काम कर रहे हैं कि नहीं, आप औरतों को काम करने का मौका देते हैं कि नहीं। इस वक्त ये लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन जो औरतों का है, औरतों का जो है हिंदुस्तान में, वो ट्वेंटी परसेंट के करीब है।
बिल्कुल।
ग्लोबल एवरेज फिफ्टी परसेंट है, चाइना सिक्सटी परसेंट है। ये इस आ, अब मुझे ये बताइए, ये मोदी जी ने अपॉर्चुनिटी औरतों के लिए खड़ी की है क्या? औरतों का तो बुरा हाल है। इसीलिए तो इसीलिए तो ये इस वक्त जब एक मेरी बात सुनिए प्लीज, मेरी बात सुनिए।
लेकिन हाँ हाँ।
इसीलिए जो मामा जी वहाँ पे मध्य प्रदेश में बांटने की कोशिश कर रहे हैं, बेसिकली वो खरीदने की कोशिश कर रहे हैं वोट। इससे इससे ज्यादा इंसल्ट नहीं हो सकती कि नहीं नहीं सुनिए, नहीं पहले मेरी बात सुनिए, पहले पहले अंजना ने आप कीजिए, आपका नहीं नहीं आप कीजिए, आप, आप कीजिए, आप, आपका सवाल आ गया मेरे पास जी।
नहीं तो गहलोत साहब क्या कर रहे हैं? नहीं नहीं नहीं, नहीं, एक काउंटर क्वेश्चन तो सुनना पड़ेगा आपको। नहीं, उनसे भी काउंटर क्वेश्चन पूछा था, आपसे भी काउंटर क्वेश्चन पूछ रही हूँ। सो साहब आप सुनिए ना, यही तो मेरा प्रश्न है कि सशक्तिकरण नहीं कर रहे हैं आप, उनको ताकत नहीं दे रहे हैं कि वो अपनी कमाई करें। यही गहलोत साहब कर रहे हैं,
हाँ, उसी पे उसी पे आता हूँ, उसी पे आता हूँ। देखिए, पहली बात जो, जो हाँ हाँ जो जो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कर रहे हैं वो तो एक हिसाब से उनको पता है उनके हालत खराब है, इसीलिए तो वो, वो इस वक्त एक हिसाब से उसको कहते हैं ब्राइब घूस देना, वो कर रहे हैं क्योंकि उनको पता है अगर उनको इतना ही औरतों का ख्याल था तो उन्होंने पहले से क्यों नहीं किया?
बघेल साहब कर रहे हैं।
अगर जो मोदी जी को राखी बांधने का, वो राखी बंधवाने का इतना ही शौक था तो 2021 में राखी के टाइम में उन्होंने गैस की प्राइस क्यों बढ़ाई, 2022 में क्यों बढ़ाई, 2023 में उनको बहनें याद क्यों आई? मैं आपको बता दूँ, इनकी तो सियासत ऐसी है, लेकिन हमें भी कुछ बातें पता है इनकी और लोगों को पता होना चाहिए। अब आप कहेंगे भाई कांग्रेस ही क्यों कर रहे हैं? जब अशोक गहलोत जी ने गैस सिलेंडर की कीमत पांच सौ रुपए का अनाउंसमेंट किया, वो 2022 दिसंबर में किया, इलेक्शन नवंबर 2023 में है।